अगला समाचार पूजा वर्मा से।
मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि केंद्र में भारतीय जनता पार्टी नेतृत्व की मोदी सरकार के दूसरे टर्म का प्रथम वर्ष का कार्यकाल संपन्न हुआ है। इस छह वर्ष के अपने कार्यकाल के दौरान देश की आन बान और शान की रक्षा के साथ राजनीति की धुरी को बदलने का कार्य प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया है। जो मुद्दे पहले नारों तक सीमित हुआ करते थे, उन्हें हकीकत में बदलने का कार्य प्रधानमंत्री मोदी ने किया है। गाँव, गरीब, किसान, नौजवान और महिलाएँ राजनीति के केंद्र बिंदु बने हैं। उन्होंने कहा कि संकट के इस समय नए निवेश को लेकर उत्तर प्रदेश पूरी तरह तैयार है। हम लोग उत्तर प्रदेश के मैन पावर के माध्यम से प्रदेश के नवनिर्माण के कार्य को आगे बढ़ाएँगे। उन्होंने कहा कि कंटेनमेंट जोन में अभी भी लॉकडाउन की सख्ती से पालन कराया जाएगा। अनलॉक वन के नाम से शुरू की जा रही व्यवस्था में आवागमन से लेकर लगभग सभी गतिविधियों को शर्त के साथ शुरू किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि पिछले माह की तुलना में इस माह भी हमें अच्छा राजस्व मिल रहा है। हम जनता पर कोई अलग से कर, टैक्स लगाने की बजाय उसे अधिक से अधिक राहत देने की कोशिश कर रहे हैं। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ रविवार को सेमिनार के ज़रिए प्रेस कॉन्फ्रेंस में पत्रकारों से बातचीत कर रहे थे। मुख्यमंत्री ने कहा कि पीएम मोदी ने अपने शासन के छह वर्ष के कार्यकाल में पहले पाँच वर्ष में वैश्विक मंच पर भारत की धमक को स्थापित किया। भारत के इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, गाँव, गरीब किसान, नौजवान, महिलाएँ और समाज के विभिन्न तबकों के लिए शासन की योजनाओं को पहुँचाने के लिए कार्य किया। उन्होंने कहा कि नए भारत की नींव रखने का कार्य प्रधानमंत्री ने किया। छह वर्ष का कार्यकाल भारत के राजनीतिक इतिहास का एक बहुत महत्वपूर्ण कार्यकाल है, जिसने भारत को एक नई पहचान दिलाई। भारत की 130 करोड़ जनता के मन को एक नया विश्वास भी जागृत किया। इसके लिए प्रधानमंत्री मोदी और केंद्रीय मंत्रियों को हृदय से बधाई देता हूँ। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि भारत समेत पूरी दुनिया कोरोना जैसी वैश्विक महामारी से जूझ रही है। आज लोग सफलतापूर्वक राहत कार्यों को संपन्न कर रहे हैं क्योंकि इसकी शुरुआत 2014 में ही प्रधानमंत्री मोदी ने कर दी थी। प्रधानमंत्री ने हर गरीब का जनधन अकाउंट खोला। आज इसी जनधन अकाउंट में डीबीटी के माध्यम से धनराशि भेजी जा रही है। छह वर्ष पहले प्रधानमंत्री ने जो कार्य किया था, आज उसका परिणाम है कि 80 करोड़ लोगों तक प्रधानमंत्री पैकेज का लाभ पहुँच रहा है। यह शुरुआत जनधन अकाउंट के माध्यम से हुई थी, जिसमें 36 करोड़ से अधिक लोगों के बैंक अकाउंट खोले गए। इस दौरान हम लोगों ने जनधन अकाउंट धारी तीन दशमलव पाँच छः करोड़ महिलाओं के खाते में पाँच पाँच सौ रुपये की तीन किस्तों को जाते हुए देखा। यह प्रधानमंत्री मोदी की सोच का परिणाम है। मुख्यमंत्री ने कहा कि पहली बार इस देश के गरीबों के पास भी अपना शौचालय हो, जो स्वच्छता का ही प्रतीक नहीं था, बल्कि ये नारी गरिमा के सम्मान का भी प्रतीक बना।
आज 10 करोड़ से अधिक गरीबों के पास एक एक शौचालय उपलब्ध है। उत्तर प्रदेश दो दशमलव छह एक करोड़ शौचालय बनाने में देश के अंदर अग्रणी रहा है। इसका श्रेय प्रधानमंत्री मोदी को जाता है। इससे कई बीमारियों और संक्रमण को नियंत्रित करने में सफलता मिली है। उन्होंने कहा कि इंसेफ्लाइटिस में हम छप्पन से साठ फीसदी बीमार पर नियंत्रण करने और नब्बे फीसदी तक मौत को रोकने में हमें सफलता प्राप्त हुई है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि बाहरी राज्यों में सर्वाधिक कामगार और श्रमिक उत्तर प्रदेश में आए हैं। लगभग 30 लाख कामगार और श्रमिक यहाँ आए हैं। लोग कहते हैं कि इससे उत्तर प्रदेश में अव्यवस्था फैल सकती है, लेकिन मेरा मानना था कि ये हमारी ताकत है। प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत देश में दो करोड़ गरीबों को आवास मिला है। वहीं उत्तर प्रदेश में 30 लाख लोगों को इससे लाभान्वित हुए हैं। उज्ज्वला योजना में यूपी के 8 करोड़ से अधिक परिवारों को रसोई गैस के निःशुल्क कनेक्शन उपलब्ध कराएँ। वहीं एक दशमलव दो चार करोड़ परिवारों को निःशुल्क विद्युत कनेक्शन मुहैया कराया गया। मुख्यमंत्री योगी ने कहा कि प्रधानमंत्री ने देश के अंदर 50 करोड़ लोगों को स्वास्थ्य बीमा का कवर दिया, जिससे उत्तर प्रदेश के 6 करोड़ से अधिक लोग इस योजना के सीधे-सीधे लाभान्वित हो रहे हैं। जो लोग बचे थे उनको उत्तर प्रदेश के अंदर मुख्यमंत्री जन आरोग्य योजना के माध्यम से कवर करने का कार्य किया गया। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि के तहत दो दशमलव तीन चार करोड़ किसानों को हर वर्ष छह हजार रुपये दिए जा रहे हैं। कोरोना संकट दौरान भी उनके अकाउंट में दो हजार दो हजार रुपये प्रति माह देने की कार्रवाई सफलतापूर्वक चल रही है। पहली बार न्यूनतम समर्थन मूल्य किसानों को प्राप्त हुआ है। इस तरह की तमाम योजनाएँ उत्तर प्रदेश में संचालित हो रही है। मुख्यमंत्री ने कहा कि गंगोत्री से निकलकर मां गंगा गंगा सागर तक अपनी 2500 किलोमीटर की दूरी में सर्वाधिक 1025 किलोमीटर की दूरी उत्तर प्रदेश के अंदर तय करती हैं। नमामि गंगे परियोजना के माध्यम से अविरल गंगा और निर्मल गंगा के सपने को साकार करने का कार्य भी हुआ। कानपुर में गंगा सबसे प्रदूषित थी, लेकिन आज कानपुर में गंगा जी अविरल और निर्मल हुई हैं। अपने पाँच वर्ष के कार्यकाल को सफलतापूर्वक पूरा करने के बाद प्रधानमंत्री मोदी ने अपने दूसरे कार्यकाल की शुरुआत करते समय इस बात को स्पष्ट कहा था कि देश की आकांक्षाओं की पूर्ति का कार्यकाल होगा। देश में हर घर नल की योजना मूर्त रूप में ले रही है। जल जीवन मिशन के तहत युद्ध स्तर पर कार्य हो रहा है। मुख्यमंत्री ने कहा कि सदियों पुरानी कुप्रथा तीन तलाक को मोदी सरकार ने खत्म किया, कश्मीर में धारा 370 को समाप्त किया, नागरिकता संशोधन कानून को लागू उन्होंने कराया। 500 वर्षों से भारत की आस्था के प्रतीक श्री राम जन्मभूमि पर भव्य राम मंदिर निर्माण का मार्ग प्रशस्त करने में एक सकारात्मक भूमिका के साथ आगे आने की कार्रवाई हुई है।
मुख्यमंत्री योगी ने कहा कि कोरोना संकट में लोगों के सामने परेशानी आई, इसके लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पहले एक करोड़ एक लाख सत्तर हजार करोड़ का गरीब कल्याण पैकेज और फिर 20 लाख करोड़ के आर्थिक पैकेज के माध्यम से समाज के अलग-अलग लोगों को बड़ी राहत दी है। मुख्यमंत्री योगी ने कहा कि पीएम पैकेज और गरीब कल्याण पैकेज का लाभ हर एक राज्य को समान रूप से मिला है। इस पैकेज का परिणाम है कि हम अपने सभी कार्य को आगे बढ़ाने में सफल हुए हैं। उन्होंने कहा कि अनलॉक वन में केंद्र की तरफ से एडवाइजरी जारी की गई है। कंटेनमेंट जोन को नियंत्रित करते हुए शेष सभी क्षेत्रों में अधिकतम कार्यों को छूट दिया जा रहा है। हमारी आर्थिक गतिविधियां तेजी से आगे बढ़ रही हैं और पिछले माह की तुलना में इस माह भी हमें अच्छा राजस्व मिल रहा है। हम जनता पर कोई अलग से कर टैक्स लगाने की बजाय उसे अधिक से अधिक राहत देने की कोशिश कर रहे हैं। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि कोरोना संकट के दौरान केंद्र सरकार द्वारा घोषित आर्थिक पैकेज का सबसे ज्यादा लाभ उनके राज्य को मिला है और सरकार लॉकडाउन के कारण हुए वित्तीय नुकसान की भरपाई के लिए जनता को कोई नया कर नहीं लगाएगी। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार द्वारा घोषित गरीब कल्याण पैकेज तथा अन्य राहतों का सबसे ज्यादा फायदा उत्तर प्रदेश को मिला है। उसी का नतीजा है कि हम अपनी योजनाओं को सफलतापूर्वक आगे बढ़ा रहे हैं। मुख्यमंत्री ने कहा कि चार चरणों के लॉकडाउन के बाद सरकारी ऑफिस पूरी क्षमता के साथ खुलेंगे और बाजार रोटेशन बेसिस पर सुबह नौ बजे से शाम नौ बजे तक खुलेंगे। सुपरमार्केट, ब्यूटी पार्लर, सैलून खुल सकेंगे। एक राज्य से दूसरे राज्य जाने के लिए पास की जरूरत नहीं होगी, लेकिन नोएडा और गाजियाबाद के जिलाधिकारी हालात और ज़रूरत को देखकर फैसला लेंगे। इस दौरान टैक्सी, कैब, ऑटो रिक्शा निर्धारित सवारी क्षमता के अनुसार सवारी बिठाकर चल सकेंगे। रोडवेज बसें चलेंगी, हर सीट पर सवारी बैठ सकेगी, किसी को खड़ा होकर चलने की अनुमति नहीं होगी। सारे प्रतिबंध अब कंटेनमेंट जोन तक ही सीमित होंगे। मुख्यमंत्री ने कहा कि इस संकट के दौरान हमने expressways, dedicated freight corridor, medical college के कार्य को प्रारंभ कर चुके हैं। इसके अलावा सभी बड़े प्रोजेक्ट लगभग प्रारंभ हो चुके हैं। आर्थिक गतिविधियों को भी हम लोगों ने तेजी के साथ आगे बढ़ाने का कार्य किया है और हमारा प्रयास है कि जान भी और जहान भी दोनों को साथ लेकर चलें। उन्होंने कहा है कि धर्मस्थलों और सार्वजनिक स्थलों पर 8 जून के बाद से कार्रवाई आगे बढ़ेगी। उन्होंने कहा, अधिक उम्र के लोग, बीमारियों से ग्रसित लोग, गर्भवती महिलाएं और कम उम्र के बच्चों को अभी बाहर निकलने से रोकना पड़ेगा, क्योंकि इन लोगों के लिए ज़्यादा खतरा है। मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रदेश की रोजगार और अर्थव्यवस्था को एक नई ऊंचाइयों तक पहुंचाने के लिए टूरिज्म हमारा एक बहुत बड़ा माध्यम है।
आप सब जानते हैं कि प्रयागराज कुंभ के माध्यम से तो हम लोगों ने इसको एक नई ऊंचाइयों तक पहुंचाया। कोरोना संकट के कारण इसमें रोक लगी, लेकिन ये गतिविधियां फिर से धीरे धीरे करके आगे बढ़ेंगी। उन्होंने कहा कि एमएसएमई सेक्टर में व्यापक संभावनाएं हैं। देश के सबसे बड़ा एमएसएमई सेक्टर उत्तर प्रदेश के पास है। बाहर से आए श्रमिकों को रोजगार दे, देने से लेकर पटरी दुकानदारों को इसका लाभ मिल रहा है। उत्तर प्रदेश में कामगार कल्याण आयोग के गठन की प्रक्रिया को तेजी से आगे बढ़ाया गया है। इसके लिए अपने जनपद स्तर की सेवा योजन कार्यालय को एक्टिव करने जा रहे हैं। मुख्यमंत्री ने कहा कि कोरोना संकट से लड़ने के लिए हमारे पास आज एक लाख से ज्यादा बेड की क्षमता वाले लेवल एक, दो व तीन के अस्पताल हैं। पूरे देश के अंदर किसी भी राज्य के पास यह सर्वाधिक संख्या है और उत्तर प्रदेश ने इसमें सफलता प्राप्त की है। उन्होंने कहा कि हमारे पास प्रतिदिन दस हजार टेस्टिंग की क्षमता है, जिसे बढ़ाकर पंद्रह हजार किया जा रहा है। पंद्रह जून तक हम टेस्टिंग की क्षमता को पंद्रह हजार करने और इसके बाद तीस जून तक बीस हजार टेस्टिंग प्रतिदिन करने की व्यवस्था कर रहे हैं। मुख्यमंत्री ने कहा कि उत्तर प्रदेश में नया कार्य हो रहा है और जनता इसे महसूस कर रही है। उन्होंने कहा कि भगवान न करे कि विपक्ष के नेता को अस्पताल में जाना पड़े, अन्यथा वे हमारी सुविधाएं देख सकेंगे। अगर विपक्ष सेवा करता है तो इस प्रकार की टिप्पणी नहीं करता। उन्होंने कहा कि कोटा से जब हम बच्चे को लेकर आए तो राजस्थान सरकार ने डीजल के पैसे तो लिए ही, ऊपर से बसों का किराया अलग से भेज दिया। कांग्रेस ने बस चलाने की अनुमति मांगी, लेकिन उनकी बसें कंडम निकली। हमने उनके प्रस्ताव को स्वीकार किया तो वे आंकड़े इतने फर्जी निकले कि अगर हम उससे सहमति दे देते तो श्रमिकों एवं कामगारों के जीवन के साथ खिलवाड़ होता। आप कोरोना के खिलाफ लड़ाई के समय में इस प्रकार का फर्जी कार्य कर रहे हैं और जनता के जीवन के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, ये अक्षम्य अपराध है। इस प्रकार की कारगुजारी फर्जीवाड़ा कतई स्वीकार नहीं हो सकता। मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्य सरकार केंद्र सरकार के साथ मिलकर प्रत्येक नागरिक को न केवल सम्मान और सुरक्षा देने के लिए प्रतिबद्ध है, बल्कि बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएं दे रही हैं। ये निरंतर आगे भी चलता रहेगा। उन्होंने कहा कि हम लोग भारत सरकार की गाइडलाइन का पालन कर रहे हैं। हम लोगों ने इस बात की व्यवस्था बना दी है कि एनसीआर में गौतम बुद्ध नगर और गाजियाबाद में जिलाधिकारी वहां पर कंटेनमेंट जोन में आवागमन की व्यवस्था को देखेंगे।
इंटर स्टेट के लिए दो राज्यों की सहमति आवश्यक होगी। उन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश में लॉकडाउन के अंदर अलग अलग चरणों में हम लोगों ने अलग अलग उद्योगों को भी चलाया है। चीनी मिलें पूरी लॉकडाउन के दौरान चली हैं, ईट भट्टे पूरे लॉकडाउन के दौरान चले हैं, प्रदेश में कोल्ड स्टोरेज चले हैं। लगभग 25 लाख श्रमिक इन तीन प्रकार के उद्योगों में काम करते रहे हैं। मुख्यमंत्री ने कहा है कि एमएसएमई सेक्टर में 27 लाख लोगों को फिर से काम शुरू करवाया है। बड़े उद्योग प्रारंभ हो चुके हैं। पैंसठ हजार से ज़्यादा लोगों ने इसमें काम शुरू कर दिया है। जहां तक नए निवेश की बात है, प्रस्ताव आने प्रारंभ हो चुके हैं। हमारी टीम बन चुकी है, मंत्री समूह गठित हो चुके हैं। उनके नेतृत्व में अलग अलग प्रकार के निवेश को आमंत्रित करने के लिए कार्य चल रहा है। America, Japan, South Korea desk स्थापित कर लिया है। उनके साथ लगातार संवाद बना रहे हैं। जहां से भी निवेश आने की संभावना है उसमें हम काम कर रहे हैं। सभी को एक समान अवसर देने की व्यवस्था प्रदेश में की गई है। मैं विश्वास के साथ कह सकता हूं कि प्रदेश में हर हाथ को हम काम देंगे और हर घर में रोजगार की सुविधा उपलब्ध कराने में हम लोग सफल होंगे। मुख्यमंत्री ने कहा कि पहले पंद्रह दिन में अचानक आंकड़े बढ़े हैं, या आंकड़े टेस्टिंग की क्षमता वृद्धि होने के कारण बढ़े हैं। इसको रोकने के लिए लगभग एक लाख मेडिकल स्क्रीनिंग की टीम भी लगी हुई है। हर एक जनपद में गांव स्तर पर बहुत अच्छे तरीके से कार्य आगे बढ़ रहा है। निगरानी समितियां काम कर रही हैं। इसमें हर एक स्तर पर सावधानी की जरूरत है। टेस्टिंग क्षमता बढ़ाई गई है। बाहरी राज्यों से आए श्रमिकों को क्वारंटाइन के साथ राशन किट मुहैया करवाया जा रहा है। यह सभी कार्य एक साथ चल रहे हैं। मुख्यमंत्री ने कहा कि लॉकडाउन और बंदी के दौरान प्रदेश में चौरानवे फीसद उद्यम में मानदेय और वेतन दिलाने की व्यवस्था करवाई गई। 1700 करोड़ रुपए वेतन और मानदेय श्रमिकों को मुहैया करवाया गया। जहां पर लोगों के पास व्यवस्था नहीं थी, कोई दिक्कत थी, वहां लोगों को खाद्यान्न या फिर फूड पैकेट उपलब्ध कराया गया। मुख्यमंत्री ने कहा कि इन्वेस्टर समिट के बाद पहली ब्रेकिंग ग्राउंड सेरेमनी में पैंसठ हजार करोड़ रुपए की निवेश धरातल पर उतरी। दूसरी ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी में बासठ हजार करोड़ रुपए की योजनाओं को धरातल पर उतारा गया। लगातार यह कार्यक्रम आगे बढ़ा। एक दशमलव पाँच जीरो लाख करोड़ रुपए की योजनाओं को धरातल पर उतारा गया। अभी भी इस पर लगातार कार्य चल रहा है। जो लोग इन्वेस्टर समिट में नहीं आ पाए थे वे सभी निवेश कर रहे हैं। पिछले तीन वर्ष में तीन लाख करोड़ रुपए से अधिक का निवेश हुआ है। ये उन स्थितियों में है जब हमारे पास चार लाख अट्ठाईस हजार करोड़ रुपए के प्रस्ताव आए थे।
उनमें से तीन लाख करोड़ रुपए के निवेश के प्रस्ताव को जमीनी धरातल पर उतारा गया। इसमें से कई इकाइयों ने प्रोडक्शन भी शुरू कर दिया है। चीन से आज जब कोई निवेशक छोड़ता है तो भारत का उत्तर प्रदेश सबसे अच्छा गंतव्य दिखाई देता है। हाल में ही जर्मनी की एक कंपनी ने अपने निवेश के लिए उत्तर प्रदेश का चयन किया है। ऐसे ही अन्य तमाम कंपनियां आएंगी। उन्होंने कहा कि संकट के इस समय नए निवेश के साथ उत्तर प्रदेश पूरी तरह तैयार है। हम लोग यहां पर निवेश भी कराएंगे, रोजगार भी सृजित करेंगे। नए नए रोजगार की संभावनाओं के साथ उत्तर प्रदेश के मैन पावर को विकास के माध्यम से एक नवनिर्माण का कार्य आगे बढ़ाएंगे।